हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है दीपक शर्मा। इस वीडियो में आज मैं आपको आपकी वेबसाइट में popup ऐड करना सिखाऊंगा। तो लेट नहीं करते और वीडियो चालू करते हैं। तो सबसे पहले आपको आपके WordPress डैशबोर्ड में आ जाना है, फिर प्लगइन सेक्शन में आना है और ऐड न्यू में आना है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर सर्च करना है popup. अब यहाँ पर ये popup maker करके है ना आएगा फर्स्ट में बाय popup maker. ये प्लगइन को आपको इंस्टॉल करना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, आप इसको इंस्टॉल करना और एक्टिवेट कर लेना। जैसे आप इंस्टॉल करोगे, एक्टिवेट करोगे तो यहाँ पर popup maker करके एक ठो दिखाने लग जाएगा, ऑप्शन आने लग जाएगा। आपको इसमें जाना है और यहाँ क्रिएट popup में जाना है। इसमें क्रिएट popup में जाना। अब आपको वो popup क्रिएट करना है जो आप शो करना चाहते हो आपकी वेबसाइट में। यहाँ पर आप अपने popup को एक नाम दे सकते हो, एक टाइटल दे सकते हो। तो ये वाला टाइटल आप समझ लो कि ये पब्लिकली शो होगा और ये खाली आपको शो होगा। मैं डेमो के लिए डाल देता हूँ, डेमो popup करके डाल देता हूँ और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ पब्लिक popup. अब यहाँ पर आप वो टेक्स्ट ऐड कर सकते हो, वो इमेज ऐड कर सकते हो, वो फॉर्म ऐड कर सकते हो जो आप एज अ popup शो करना चाहते हो। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं मैं अपने popup में एक टेक्स्ट और एक फॉर्म ऐड करना चाहता हूँ, तो वो मैं ऐड कर देता हूँ। ये हो गया टेक्स्ट। अब मैं यहाँ पर एक तो फॉर्म ऐड कर देता हूँ। ये हो गया फॉर्म ऐड कर दिया मैं। ऐड करने के बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ ट्रिगर्स में आपको ऐड न्यू ट्रिगर में क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, जैसे क्लिक ओपन, इसका मतलब कोई भी बंदा कोई से बटन में या लिंक में क्लिक करेगा तो ये popup डिस्प्ले हो जाएगा। दूसरे वाले का मतलब है कोई भी यूजर एक पेज खोलेगा तो कुछ सेकंड के बाद ये popup डिस्प्ले हो जाएगा। थर्ड वाले में फॉर्म सबमिशन, मतलब कोई भी बंदा एक फॉर्म सबमिट करेगा, सबमिट करने के जस्ट बाद उसको एक popup डिस्प्ले होगा। इस वीडियो के लिए मैं आपको ये बटन वाला ऑप्शन शो करके दिखाता हूं, मतलब कोई भी बंदा बटन में क्लिक करेगा तो popup डिस्प्ले हो जाएगा। सेलेक्ट करने के बाद आपको ऐड में क्लिक कर देना है, फिर आपको फिर से ऐड में क्लिक करना है। अब आपको पब्लिश में क्लिक कर देना है। अब आपको ऑल पॉपअप्स में जाना है। अब मैंने ऑलरेडी बहुत सारे popup बना रखे हैं। अभी हम लोग जो बनाए हैं वो है डेमो popup. तो यहाँ पर आपको ये सी एस एस क्लास में आ जाना है और यहाँ पर इसके नीचे popup मेक 3758 जो भी लिखा है इसको आपको कॉपी कर लेना है। अब ये जो कोड है इसको आप एज अ लिंक ट्रीट करना, मतलब आप कोई बटन या टेक्स्ट में पेज लिंक डालते हो वैसे ही आपको उस पेज लिंक के जगह ये वाला लिंक डालना है। इसको आप एज अ लिंक ही ट्रीट करना। तो इसको आपको कॉपी कर लेना है, फिर आपको ये लिंक उस जगह में ऐड कर देनी है जहां पर आप popup शो करना चाहते हो। जैसे मैं homepage में चले जाता हूँ और अब मैं चाहता हूं कोई भी बंदा यहाँ हे I am Deepak Sharma इसमें क्लिक करे तो वो popup शो हो जाए, तो उसको मैं ऐड कर देता हूँ उसके अंदर। इसके लिए मैं एडिट विद एलिमेंटर में क्लिक करता हूँ।
अब मेरे को ये वाला लिंक, ये वाला लिंक इसके अंदर ऐड करनी है ताकि वो popup डिस्प्ले हो। इसके लिए मैं इसमें क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर जो लिंक ऑप्शन है, है ना, इसको मैं इसमें डाल दूंगा, ये वही कोड को मैं इसमें डाल दूंगा और इसके सामने आपको ऐड करना है हैश टैग ताकि ये एज अ लिंक ट्रीट हो, है ना। इतना ऐड करने के बाद आपको अपडेट में क्लिक कर देना है। अगर आप कोई आर्टिकल में ऐड करना चाहते हो तो उस कोई भी आर्टिकल के टेक्स्ट में आप ये लिंक ऐड कर सकते हो। उस कोड को कॉपी करना, उसके सामने हैशटैग लगा देना, वो एज अ लिंक ट्रीट होगी। ठीक है, इतना करने के बाद आपको बैक पे करना है। अब मैं इसको एक बार फिर से रिफ्रेश करता हूं। अब इसमें क्लिक करके देखते हैं, तो आप देख सकते हो कि ये popup डिस्प्ले होने लग गया। तो ऐसे आप अपनी वेबसाइट में popup ऐड कर सकते हो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी हो तो प्लीज लाइक कर देना और ऐसे ही वेबसाइट बिल्डिंग वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।